भारत के अंदर वापस जिस तरीके की एक जो राजनीति, राजनीतिक लड़ाई चल रही है उसके बारे में, दिल्ली में जिस तरीके से दबदबे को लेकर लगातार एक समझ लीजिए जंग जो जारी है, केंद्र सरकार और दिल्ली की केजरीवाल सरकार फिर से आमने सामने खड़े हुए। सुप्रीम कोर्ट की संविधान की पीठ ने अरविंद केजरीवाल सरकार के पक्ष में फैसला दिया था, लेकिन उसके एक हफ्ते के अंदर अंदर केंद्र सरकार ने दिल्ली के लिए एक अध्यादेश जारी कर दिया। इस अध्यादेश के बाद जो विवाद है वो और बढ़ गया है। अब अरविंद केजरीवाल को विपक्ष का समर्थन भी मिल रहा है। वहीं आज दिल्ली में नीतीश कुमार, जो दिल्ली के, जो बिहार के मुख्यमंत्री हैं, वो अरविंद केजरीवाल से मिले और दोनों ने इस पूरी घटना को विपक्ष को एकजुट करने का एक, एक मुद्दे के तौर पर प्रस्तुत किया। दिल्ली में केंद्र के अध्यादेश को राज्यसभा में रोकने के लिए केजरीवाल की जो मुहिम है उसमें वो शरद पवार, उद्धव ठाकरे, ममता बनर्जी से मिलेंगे। यही अरविंद केजरीवाल ने कहा कि विपक्ष को इकट्ठा करने की कोशिश करेंगे, विपक्ष अगर साथ आ जाए तो इस अध्यादेश को राज्यसभा में रोका जा सकता है। तेईस मई को कोलकाता में ममता बनर्जी से अरविंद केजरीवाल मिलने जाएंगे। फिर उसके बाद चौबीस तारीख को मुंबई में उद्धव ठाकरे से मुलाकात करेंगे। पच्चीस तारीख को वो शरद पवार से मिलेंगे मुंबई में। कोशिश हो रही है कि किसी ना किसी तरीके से साथ आकर सरकार को राज्यसभा में एक करारा जवाब दिया जाए, जहां पर अगर विपक्ष इकट्ठा होता है तो उनकी मेजोरिटी जरूर बनती है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ, क्या था और इस ऑर्डिनेंस के आने के बाद क्या-क्या चीजें बदली हैं, इसमें जरा एक-एक करके थोड़ा आपको विस्तार से समझाते हैं। सुप्रीम कोर्ट का फैसला था कि एलजी के पास दिल्ली से जुड़े हुए जो व्यापक प्रशासनिक अधिकार हैं वो नहीं होंगे। अधिकारियों की तैनाती और उनके तबादले का अधिकार दिल्ली सरकार को दे दिया जाएगा, क्योंकि उन्होंने कहा कि चुनी हुई सरकार के एक पास होगा प्रशासनिक सेवा का अधिकार। दिल्ली सरकार की जो सलाह है उसको लेने के लिए एलजी बाध्य होंगे। पुलिस कानून और जो कानून व्यवस्था और प्रॉपर्टी को छोड़कर जो अधिकार है वो केंद्र सरकार के पास रहेगा। अब केंद्र के अध्यादेश से क्या बदल गया है, अध्यादेश क्या कह रहा है? केंद्र का अध्यादेश कहता है कि national capital civil services authority जो है वो उसमें बनाने की बात कही गई है। ग्रुप ए दानिक्स अफसरों के ट्रांसफर पोस्टिंग पर इसी की सिफारिश मान्य होगी। अथॉरिटी के तीन सदस्य होंगे, जिसमें मुख्यमंत्री होंगे, मुख्य सचिव और गृह सचिव शामिल होंगे।
लेफ्टिनेंट गवर्नर को इनकी सिफारिशें भेजी जाएंगी। एलजी सहमत हो सकते हैं या असहमति भी जताकर इसको लौटा भी सकते हैं। मतभेद हुआ तो एलजी का फैसला लागू होगा। यानी कि मोटा मोटा मैं थोड़ी और आसान शब्दों में अगर आपको समझाऊं तो सुप्रीम कोर्ट ने जो ताकत लेफ्टिनेंट गवर्नर से छीनकर सीधे एक मुख्यमंत्री के हाथ में दी थी, इस अध्यादेश से वो ताकत लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास वापस पहुंच गई है। इस पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ संजय हेगड़े साहब जुड़ रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट में वकील हैं। हमारे साथ इस वक्त मनोज मिश्रा साहब जुड़ रहे हैं, ये वरिष्ठ पत्रकार हैं। हरीश खुराना प्रवक्ता हैं भारतीय जनता पार्टी के। हमारे साथ प्रियंका कक्कड़ जुड़ रही हैं, आम आदमी पार्टी की प्रवक्ता हैं। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत, शुक्रिया। संजय जी, मैं सबसे पहले आपसे ही शुरू करना चाहता हूं, वरना उसके बाद ये राजनीति में इनकी कही और उनकी कही में चली जाएगी। कानून के हिसाब से कई लोग भी इस बात को कह रहे हैं, अरविंद केजरीवाल भी इस बात को कह रहे हैं कि कहीं ना कहीं ये जो अध्यादेश है इसने सरकार को सुप्रीम कोर्ट के सामने लाके खड़ा कर दिया है। एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के फैसले के ऊपर अध्यादेश लाना क्या ये एक मामूली बात है, अमूमन बात है, और इसको कानून के लिहाज से कैसे देखा जाए?
देखिए, ये मामूली बात तो है नहीं, पर ऐसे पहले भी हुआ है। आपको याद होगा कि शाहबानू के मसले पर जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया फिर कानून बदला गया, या वोडाफोन पे जब टैक्सेशन का मामला सुप्रीम कोर्ट में वोडाफोन ने जीत लिया था, फिर बाद में कानून बदला गया। लीगल थियरी के ओर से अगर देखें तो ऐसा है कि कोर्ट जो लिखी हुई कानून है उस पर फैसला देती है और उस पे अगर कोई खामियां है तो बता देती है। सरकार को हक है कानून बदलने का, पर एक हक सरकार के पास नहीं है। अगर किसी मामले में डायरेक्ट कोई जजमेंट हो ऑन फैक्ट्स, उसको ओवर रूल करने का हक सरकार के पास है नहीं। ये ये प्रिंसिपल आता है कावेरी मसले से। कावेरी मसले का एक प्रेसिडेंशियल रेफरेंस था, वो भी कॉन्स्टिट्यूशन बेंच का था। वहां वहां क्या हुआ था कि ये कावेरी ट्राइब्यूनल ने एक इंटरिम अवार्ड दिया था, कर्नाटक सरकार ने एक अध्यादेश लाकर उसे नलिफाई करने की कोशिश किया था। तब सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अगर सर, किसी सरकार को यह हक बन जाए कि जो कोर्ट का फैसला है उसके विपरीत उल्टा ही उसे अंडू करने के लिए कोई लेजिस्लेटिव कदम उठाए, वो रूल ऑफ लॉ के विपरीत होगा।
हम्म हम्म।
तो या तो मेरा ये कहना है,
संजय जी, क्या आप इसको इसी कैटेगरी में मानते हैं?
देखिए, सुप्रीम कोर्ट के जो कई फैसला है उसमें कई सारे पहलुए जुड़े हुए हैं, पर एक पहलू ये है कि सुप्रीम कोर्ट मानती है कि हम एक डेमोक्रेटिक सरकार है और जो जनता से चुन चुन चुनकर आते हैं उनको ये हक होता है कि सर, कि उनके जो सरकारी नौकर चाकर जो होते हैं वो उन, उनके कंट्रोल में हो।
हम्म। हम्म। जी।
तो वो एक फाइंडिंग था, उसे डायरेक्टली ओवररूल किया किया गया है या नहीं, वो बहस का मुद्दा बनेगा।
जी। हरीश खुराना जी, आम आदमी पार्टी इस मुद्दे को लेकर विपक्ष को साथ लाने की कोशिश कर रही है। उन्हें लगता है कि विपक्ष अगर साथ आ जाए तो जो सरकार की, जिसको आज नीतीश कुमार और अरविंद केजरीवाल ने बताया कि ये देश के डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर और फेडरल स्ट्रक्चर दोनों के खिलाफ अध्यादेश है, तो सरकार अपनी मनमानी नहीं कर पाएगी अगर राज्यसभा में विपक्ष गोलबंद हो जाता है, लामबंद हो जाता है। कह रहे हैं कि कहीं ना कहीं सात दिनों के अंदर इसको पलटना ये सरकार का उतावलापन या कहीं ना कहीं इस बात को दिखाता है कि सरकार कितनी हतोत्साहित हो गई थी सुप्रीम कोर्ट के फैसले से।
अंकित भाई, सबसे पहले तो अगर नीतीश कुमार जी समर्थन कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं वो तो उनका प्रोग्रेटिव है, उनका राइट है। और विपक्षी पार्टियों का ये देखना होगा कि वो अरविंद केजरीवाल के, के लीडरशिप में आगे बढ़ते हैं या नहीं बढ़ते हैं, और कांग्रेस इंक्लूडिंग that, वो उनको देखना है, क्योंकि कांग्रेस के कई स्वर आ रहे हैं कि वो कहीं ना कहीं अरविंद केजरीवाल का विरोध करते हैं, वो उनको देखना है। लेकिन सवाल ये उठता है कि आज ये ऑर्डिनेंस लाने की जरूरत क्यों पड़ी। मैं क्रोनोलॉजी दो दस सेकंड में आपको, तीस सेकंड में आपको समझाना चाहूंगा। ग्यारह तारीख को ऑर्डर आता है। इमीडिएटली ऑर्डर के बाद लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब और दिल्ली के चीफ मिनिस्टर साहब की एक मीटिंग होती है, जिसमें चीफ मिनिस्टर साहब कहते हैं कि मुझे कुछ अफसरों के ट्रांसफर करने हैं। एलजी साहब कहते हैं कि दो तीन दिन रुक जाइए, तब तक हम ऑर्डर पूरा पढ़ लेते हैं, उसके बाद आप जैसा कहेंगे वैसा हो जाएगा, कर लेते हैं। सर बारह तारीख को सवेरे ये सुप्रीम कोर्ट मूव कर जाते हैं। ग्यारह तारीख को बात हो रही है कि दो तीन दिन रुक जाइए, आप बारह तारीख को सुप्रीम कोर्ट मूव कर जाते हैं कि हमारे अफसरों को ट्रांसफर नहीं होने, रोक रोक रहे हैं। तेरह तारीख को राजशेखर के का, का ट्रांसफर कर दिया जाता है कि हम सेक्रेटरी विजिलेंस नहीं रहेंगे। पंद्रह तारीख को शो कॉज नोटिस इशू होता है आशीष मोरे को। उसी दिन राजेश राजशेखर को पेंडिंग फाइल जो है वो एफयू जो एफबी यूनिट और ये सब कुछ देख रहे थे, उनके भ्रष्टाचारों के मामले में उनको हड़काया जाता है। तो पंद्रह तारीख को ही अफसर के हाथ ताले तोड़ के ताले तोड़ के तीन बजे सवेरे डॉक्यूमेंट निकाल लिए जाते हैं।
जी।
तो क्या केंद्र सरकार इस जो एक डिपार्टमेंटल लैप्स जो सब कुछ हो रहा था ये होने देती?
जी।
आईएएस अफसर को धमकियां मिल रही हैं, आईएएस अफसर को देख लेने की धमकियां हो रही हैं, क्या केंद्र सरकार मूक दर्शक बनी रहेगी?
जी।
दिल्ली के अंदर आज एडमिनिस्ट्रेटिव मेल्टडाउन वो हुआ हुआ है कि
पर हरीश जी, फिर तो ये ग्राउंड बाकी राज्यों में भी दखल का बन सकता है कि वहाँ पर किसी मुख्यमंत्री ने अपने किसी अधिकारी को धमका दिया तो केंद्र सरकार कहेगी हम क्या मूक दर्शक बने रहे, तो हम वहाँ पर भी ये मूव कर देते हैं।
अंकित जी हमें समझ, अंकित भाई हमें समझना पड़ेगा कि दिल्ली एक पूर्ण राज्य नहीं है, एक केंद्र शासित प्रदेश है।
हम्म।
हम बार बार ये भूल जाते हैं, उन्नीस सौ तिरानवे से लेके आज तक ये केंद्र शासित प्रदेश ही रहा है और इसका कॉन्स्टिट्यूशनल हेड जो रहा है वो वो लेफ्टिनेंट गवर्नर रहा है, और जो ये अध्यादेश भी आया है वो राष्ट्रपति के ऑर्डर से आया है।
ठीक है, ठीक है,
It cannot be challenge.
ठीक है, ठीक है। प्रियंका जी, यही मूल जो है आर्ग्यूमेंट है भारतीय जनता पार्टी का कि आम आदमी पार्टी जो है वो इस तरह की ताकत का बेजा इस्तेमाल कर रही है, अफसरों को जो जो न्यायविद काम करने की या कानूनविद काम करने की कोशिश कर रहे हैं उन्हें अरविंद केजरीवाल धमकाते हैं, उनसे बदसलूकी करते हैं, और क्योंकि ये पूर्ण राज्य नहीं है तो इस वजह से सरकार को इसमें इंटरफेयर करना पड़ रहा है।
अंकित जी लगातार हम पे झूठे आरोप लगाते हैं। इन्होंने पहले भी एक ऐसा आरोप लगाया था, उसमें भी अरविंद केजरीवाल जी बाइज्जत बरी हो चुके हैं, उनका नाम नहीं है इस केस में, पर वो उसी केस की दुहाई देते रहते हैं। पहली चीज। दूसरी चीज अंकित जी, मुद्दा ये है कि एक लूजर सरकार अपनी हार स्वीकार नहीं कर पा रही ग्रेसफुली, हार चुकी है 24 साल से दिल्ली में।
शब्दों का, शब्दों शब्दों का लूजर और ये नहीं नहीं अंकित
मैं आप लूजर सरकार सर, आप हारे
हरीश जी, हरीश जी,
अंकित ये शब्दों का शब्दों का देखिए हम शब्दों
हारे तो लूजर सरकार,
हरीश जी, हरीश जी, हरीश जी, सर ये गलत
शब्दों का
ग्रेसलेस ग्रेसलेस लूजर सरकार,
बात है, ये गलत बात है। आप आराम से बोले थे, किसी ने आपको नहीं टोका था, उनको खत्म करने दीजिए एक बात।
शब्दों का मैंने गलत प्रयोग नहीं किया अंकित भाई।
सर देखो, ये सर
लूजर आप
चलिए
हरीश जी, राजनीति में आपका
हारे हैं,
करिए, इनका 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 दिखाता है,
बहुत समय हो चुका है सर, सरकार सरकार
लूजर
इनका वो दिखाता है,
हतोत्साहित है, ये तो अभिषेक मनु सिंघवी ने भी कहा। अब इन शब्दों पे कहां हरीश
नहीं नहीं ये इनका दिखाता है,
लूजर सरकार,
भाई आप पर्सनल हो रहे हैं, छोड़िए ना,
इनका चरण दिखाता है। करिए करिए कंटिन्यू करिए करिए
ग्रेसलेस ग्रेसलेस
इनको अपनी बात रखने दीजिए, फिर आपके पास आऊंगा।
करिए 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 करिए,
ग्रेसलेस लूजर सरकार को समझ नहीं आ रहा कि अरविंद केजरीवाल जी को कैसे रोके।
कोई बात
उन्होंने हर प्रयास कर लिया, सब चुनाव हार गए।
नहीं। अच्छा,
उन्होंने ये देखिए मजे की बात, रिव्यू पिटिशन भी डाल दिया जजमेंट का, सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट का रिव्यू पिटिशन भी डाल दिया और ऑर्डिनेंस भी पास कर दी। इनको समझ ही नहीं आ रहा क्या करें। अभी एक तरफ रिव्यू चलाएंगे, एक तरफ ऑर्डिनेंस पास करेंगे, पता नहीं कितने करेंगे। अगर टेबल करेंगे तो हमने आपने देख ही लिया कि आज हमारे अरविंद केजरीवाल जी ने क्या बयान दिया है कि अगर विपक्षी एकता के नाते सबको इस, इस, इस असंवैधानिक ऑर्डिनेंस का रिजेक्ट करना होगा, इसको पास नहीं होने देना इसको। तो बेसिकली इसमें भी अभी यहाँ पे हमारे साथ इतने सीनियर लॉयर भी बैठे हैं, आप उनसे भी कंफर्म कर लीजिए कि इसमें कॉन्स्टिट्यूशन प्रिंसिपल्स को भी इन्होंने अमेंड कर दिया है। बहुत सारे फेडरलिज्म स्ट्रक्चर की बात हुई थी, political executive will have direct control over civil service.
प्रियंका जी, लेकिन ये आर्ग्यूमेंट तो आप कोर्ट में लेके जाएंगी, ये आर्ग्यूमेंट तो आम आदमी पार्टी कोर्ट में लेकर जाएगी और कोर्ट तय करेगा कि इन्होंने क्या अमेंडमेंट किया है क्या नहीं किया है।
बात एक अंकित जी, एक और बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताती हूँ आपको। इन्होंने इस ऑर्डिनेंस को पास करने में जो भी आर्ग्यूमेंट दिए हैं ऑर्डिनेंस के प्रियम्बल में भी, वो सारे आर्ग्यूमेंट इन्होंने कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में किए थे, जो सब खारिज हो गए, कोई नया आर्ग्यूमेंट नहीं दिया।
हाँ,
तो इनसे पूछ लीजिए इन्होंने रिव्यू क्यों डाला है और फिर ऑर्डिनेंस में रिव्यू क्यों, ये क्या दो दो बातें क्यों कर रहे हैं?
हाँ, ठीक है,
ये कॉन्फिडेंट नहीं है, इनको
सिर्फ एक सवाल
ठीक है।
पता है ना, इनको
पूछूंगा।
मनोज मिश्रा जी, मनोज
पता है ना।
अंकित एक सवाल
इलीगल
मिश्रा जी,
पूछूंगा।
ऑर्डिनेंस है।
इसका इसका राजनीतिक इसका राजनीतिक असर दिल्ली पर आप क्या देख रहे हैं? आ, ये क्या कहीं ना कहीं अरविंद केजरीवाल के लिए सिंपैथी लेकर आएगा? ये दिखाई पड़ेगा कि देखिए सरकार अभी भी सुप्रीम कोर्ट से उनको फैसला मिल गया फिर भी काम नहीं करने दे रही, या फिर लोग इसको इस तरीके से देखेंगे कि ये अरविंद केजरीवाल की सरकार क्योंकि कुछ काम कर ही नहीं रही, सिर्फ लड़ाई में चल रही है, इस वजह से सरकार को, केंद्र सरकार को हस्तक्षेप करना पड़ रहा है।
अंकित जी, असल में दोनों चीजें हैं। संविधान पीठ के फैसला आने के बाद ऑर्डिनेंस लाना थोड़ा अटपटा जरूर है। राजनीति अलग तरह से हो रही है और अलग तरह से होगी। मुख्य विपक्षी दल कांग्रेस, जैसा अभी हरीश खुराना जी पूरी तरह से कह नहीं पाए, मुख्य विपक्षी दल ही दिल्ली में अरविंद केजरीवाल के साथ कितना खड़ा होगा ये आने वाले समय में साफ होगा। अभी तक कांग्रेस की ओर से कोई ऑफिशियल उस तरह का स्टैंड नहीं आया है जैसा नीतीश कुमार और जैसा अखिलेश यादव या बाकी राज्यों के नेताओं ने दिया है। एक तो ये विषय हुआ। दूसरा विषय जो है वो दिल्ली में जो व्यवस्था शुरू से बनी हुई है उसमें टकराव से सरकार चल ही नहीं सकता। हरीश खुराना जी के पिता दिल्ली के पहले चुने हुए मुख्यमंत्री थे उन्नीस सौ तिरानवे में, स्वर्गीय मदन लाल खुराना।
हम्म।
उन्होंने वो अधिकार भी तब के कांग्रेस द्वारा अपॉइंट लेफ्टिनेंट गवर्नर से ले लिए थे जो विधान में था ही नहीं।
हम्म।
मैं इसको बार बार दोहराता हूं कि अधिकारियों के जो आला अफसर हैं जिन पे सारा विवाद है, उनकी ट्रांसफर पोस्टिंग तो आप छोड़ दें, उनकी सालाना गोपनीय रिपोर्ट जो सबसे अफसरों के लिए उनकी रग या उनकी होती है, वो तक एलजी के बजाय मुख्यमंत्री और मंत्री लिखा करते थे।
जी बिल्कुल।
दिल्ली में जो विधान है, अभी जैसे इन्होंने जिस नाम पर ऑर्डिनेंस ले आए हैं कि हम ट्रांसफर पोस्टिंग के लिए एक प्राधिकरण बनाएंगे, उस सुप्रीम कोर्ट उसको मानेगा नहीं मानेगा ये आने वाले समय में तय होगा, या जैसा अभी आम आदमी की प्रवक्ता कह रही है उनकी बात नहीं मानी गई।
हम्म। जी। बिल्कुल।
लेकिन मेरा कहना यह है कि ये लेकुना है, क्योंकि जो दानिक अफसर हैं वो केवल दिल्ली के लिए तैनात नहीं होते हैं, वो सारे यूनियन टेरिटरी में तैनात होते हैं
एग्जैक्टली।
बिल्कुल ठीक है।
और उसका फैसला यहां हम नहीं कर सकते।
और लेकिन कहीं ना कहीं उम्मीद ये थी कि 9 साल की इस पूरी लड़ाई के बाद इस पे क्लैरिटी हो जाएगी, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर जो है उस पर बड़ा क्लियर डिमार्केशन हो जाएगा, और उसके बाद अब फिर से वहीं पर कंफ्यूजन, यानी कि 9 साल की कानूनी लड़ाई फिर से शून्य पर जाके खड़ी हुई है। एक छोटा सा ब्रेक ले रहा हूं, फिर मैं आप सभी के पास वापस आऊंगा।
बिल्कुल।
इस पर और थोड़ी सी चर्चा करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे कि आगे इसका अब क्या रास्ता निकलेगा। छोटा सा ब्रेक लेके वापस आ रहे हैं। चर्चा इस वक्त दिल्ली में केंद्र सरकार के द्वारा लाए गए अध्यादेश के। हरीश खुराना साहब, मैं आपसे एक बात ये पूछना चाह रहा था क्योंकि ये बात लगातार लोग कर रहे हैं कि कहीं ना कहीं इसकी मंशा पर सवाल इसलिए भी उठता है कि ये जो ट्राइब्यूनल बनाया गया है, जो कमेटी बनाई गई है तीन लोगों की ट्रांसफर पोस्टिंग के लिए, मुख्यमंत्री को तो आपने पहले ही इसमें माइनॉरिटी में कर दिया क्योंकि दो अधिकारी, और ऐसा पूरे देश के अंदर कहां है कि अधिकारियों का मत मुख्यमंत्री के मत के एक समान कर दिया जाए।
देखिए अंकित भाई, सबसे पहले तो आपकी जो पहली हेडलाइन ने बता दिया कि आज देश का मान कहाँ बढ़ रहा है और उस सरकार को लूजर सरकार बनाना ये इनका फ्रस्ट्रेशन दिखाता है। अभी तक जवाब नहीं मिला अभी तक प्रियंका जी से कि इनको जल्दी क्या थी। ग्यारह तारीख को सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आता है, सवा पांच बजे इनके पास कॉपी पहुंचती है और साढ़े चार बजे वो अफसर का ऑर्डर का ऑर्डर निकल जाता है। खैर वो मैं इस पे अब वो बात की बात है, लेकिन अब सवाल ये उठता है कि आपने जो भी बात करी कि माइनॉरिटी में कर दिया, अगर आप अच्छा काम करोगे, आप पदेन अध्यक्ष हो, अगर आप अच्छा काम करोगे, कॉन्स्टिट्यूशन काम करोगे, कोई विरोध नहीं करेगा आपका। और अभी तो आलम यह है कि आपके पावर नहीं थी तो आपने इतने बड़े बड़े भ्रष्टाचार कर लिए, स्नूप गेट से लेके शीश महल, लिकर गेट, तमाम तरह के आपने भ्रष्टाचार कर लिए, पावर आ जाती है आपके पास तो क्या करते पता नहीं। और इंपॉर्टेंट बात, इंपॉर्टेंट बात, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक, एक दस सेकंड और, दस सेकंड और, दस सेकंड और, दस सेकंड और।
पर हरीश भाई, ये ये सारे जो भ्रष्टाचार के आरोप हैं, हरीश भाई, ये सारे जो भ्रष्टाचार के आरोप हैं, ये तो कोर्ट को तय कर रहे हैं। मैं सिर्फ आपसे ये पूछ रहा हूं, ये ये क्या केंद्र सरकार या चीफ सेक्रेटरी जो केंद्र सरकार नियुक्त करेगी, जो होम से पीएस होम जो केंद्र सरकार नियुक्त करेगी, वो तय करेंगे कि सरकार कितना अच्छा है बुरा काम कर रही है?
देखिए दो तीन और, दो तीन बातें और मैं बीच में, बीच में हमने टोक दिया मेरे को। अब आप समझिए इनकी क्रोनोलॉजी कैसे होती है। आज क्या चिट्ठी लिखी आठ अफसरों ने, ऑल इंडिया जो इनके सिविल सर्विस ने क्या लिखा कि ब्लैटेंट हरासमेंट हो रही है। इतना बड़ा शब्द अगर लिखा जा रहा है तो कोई कारण होगा। और मैं आपको बताता हूँ नाइनटी थ्री से यही हालत है। मेरे पिताजी ने एमसीडी के कमिश्नर सुभाष शर्मा का ट्रांसफर प्रधानमंत्री से मिलकर कराया था। मनोज मिश्रा जी यहाँ बैठे, उनको मालूम था, मालूम है वो, क्योंकि उन्होंने सरकार देखी हुई है।
ठीक है,
आज अजय माकन ने, एक मिनट, let me complete, Ajay Maken ने आज बताया, अपना इंसिडेंट बताया, उनके साथ क्या हुआ जब वो मिनिस्टर थे, अपने कमिश्नर का ट्रांसफर हो गया। उन्होंने आज माकन ने आज ट्वीट किया इस बात को लेके कि हम शांत रहे, हम नहीं करा पाए क्योंकि हम नहीं करा पाए क्योंकि कांग्रेस की सरकार थी।
ठीक है,
तो इसलिए कहना कि हमारे पास पावर अभी आई है, ये पावर पहले भी नहीं थी बॉस, जब सारे अफसरों की ट्रांसफर।
ठीक है, ठीक है। प्रियंका जी, पहले भी सरकारें चल रही थी, पहले भी सरकारें काम कर रही थी, जब से आम आदमी पार्टी की सरकार आई है तभी से दिक्कतें हो रही हैं।
अंकित जी, एक तो आपने लूजर सरकार से एक प्रश्न पूछा था कि कोई स्टेट बता दीजिए जहां पर अफसरों का मत सीएम के मत से ऊपर हो। लूजर सरकार ने उस जवाब, उस बात का जवाब नहीं दिया, गोलमोल इधर उधर चले गए।
क्योंकि उनको कहानियां बनानी आती, उन्होंने बना ली। दूसरी चीज, दो हज़ार पंद्रह ट्वेंटी थर्ड मई 2015 तक यही था जो अब मतलब ये यही सिस्टम चल रहा था जो अब डिक्लेयर हुआ है, जो इन्होंने हमसे सर्विसेज छीन ली। ऐसे तो इन्होंने हमसे एसीबी भी छीन लिया, पर चलो लॉ इनके अंडर आता है तो हम बात नहीं करते। 2015 तक एसीबी भी दिल्ली सरकार के अंडर था। सर्विसेज का मतलब बिल्कुल क्लियर हो चुका है किसके पास था। और जैसा मैंने पहले कहा, मुद्दा खाली स...
पर प्रियंका जी, ऐसा क्या है आम आदमी पार्टी में कि आप मिलकर काम नहीं कर पा रहे? पहले भी सरकारें काम करती थी, सिस्टम में काम करती थी।
मैं बता देती हूँ, देखिए पहले ना सांठगांठ आसानी से हो जाती है। जैसे आपने कर्नाटक में सुना होगा कि 40 परसेंट की भाजपा सरकार और 20 परसेंट की कांग्रेस सरकार, हमारी वो सांठगांठ नहीं हो पाती। हम कट्टर ईमानदार सरकार है, ये तभी
ये समर्थन मिलेगा इनको ऐसे,
मेरे पास
तब आप आप आप
समर्थन मिलेगा ऐसे ही, कांग्रेस समर्थन ऐसे
मे,
आप
मिलेगा इनको।
मेरे पास समय बिल्कुल खत्म हो गया,
हम कट्टर
अंकित,
लेकिन प्रियंका जी ये
ईमानदार सरकार है
कांग्रेस से समर्थन ऐसे
ये ये
हमारा।
लेंगे ये, कांग्रेस समर्थन ऐसे लेंगे ये, गाली भी देंगे समर्थन भी लेंगे।
कमाल की बात है, मेरी ये कमाल की बात है। उसी कांग्रेस को 20 परसेंट कांग्रेस को जिसको आप अभी ताने दे रही हैं, उसी कांग्रेस से आप समर्थन मांग रही हैं कि वो आपके साथ आके खड़े हो जाएं।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली।
तो ये तो दोहरी कहीं ना कहीं राजनीति जरूर इसमें भी है और दोहरी राजनीति दोनों तरफ से ही इसमें दिखाई पड़ रही है। जैसे मैंने हरीश भाई से पूछा कि बताइए कहां ऐसा हुआ है कि मुख्यमंत्री का मत सीएस के मत के साथ बना दिया गया और चीफ सेक्रेटरी के, जिसके वो टेक्निकली बॉस होते हैं, उसका भी कोई जवाब नहीं है और इसका भी कोई जवाब नहीं है कि भाई जिनको आप आज गाली दे रहे हैं उन्हीं के साथ आप कल समर्थन मांग रहे हैं। खैर राजनीति अपने का चलेगी, लेकिन क्या ये कानून संगत है ये अब कोर्ट को तय करना है। लेकिन जैसे मैं बार बार कह रहा हूं, नौ साल की लड़ाई फिर से शून्य पर आई।